नमस्कार दोस्तों मैं आजयल सिंग आपका स्वागत करता हूँ SSE Maker के YouTube चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Maths के दोस्तों कुछ most important question जो बार-बार आपके परिक्षाओं में पूसे जाते हैं दोस्तों Maths में कुछ set pattern के प्रस्ण होते हैं जो हमेशा exam में पूसे जाते हैं उन्ही सब प्रस्णों को इस वीडियो में हम सामिल के हैं और दोस्तों इन सब प्रस्णों को solve करने के लिए इस वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीका भी बताएंगे ताकि Maths के प्रस्णों को solve करने के लिए आपको pen उठाने की जरूरत न पड़े दोस्तों ये सारे question आपके आगा मी सभी परिक्षाओं के लिए बहुत ही महतपूर है इसलिए दोस्तों आप सभी प्रस्णों को ध्यान से देखिएगा और note जरूर करिएगा तो आईए दोस्तों देखते हैं पहला प्रस्ण देखिएगा दोस्तों पहला प्रस्ण most important question है ऐसे प्रस्ण हमेशा exam में पूछे जाते हैं और ऐसे प्रस्णों को solve करने के लिए आपको pen उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आसान तरीका बता रहा हूँ दोस्तों आपको X मानने की भी जरूरत नहीं है प्रस्ण को पहले एक बार अच्छे से पढ़िए प्रस्ण है दोस्तों किसी फर्म में पूरुस करमचारियों का औसत बेतन 520 रुपे तथा इस्तरी करमचारियों का औसत बेतन 420 रुपे है यदि संपूर औसत बेतन 500 रुपे हो तो पूरुस इस्तरियों में अनुपात होगा यानि पूरुस और इस्तरियों का किस रेशियों पूझ रहा है किस रेशियों में पूरुस और इस्तरी है यानि कि पूरुस वर्म महिला है ठीक है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों ऐसे कभी भी कोस्चन आए तो एलिगेशन रूल इसके लिए बहुत आसान होता है अभी हम आपको बता रहें कैसे करना है देखिए कोई फ़र्म है दोस्तों उसमें क्या है पूरु ऐसे लिखेगा ठीक है और यहाँ पर कह रहा है संपूर संपूर आसद बेतन मतलब पूरुस और महिलाओ दोनों को मिला दिया जाए तो आसद बेतन क्या हो रहे है 500 रुपए तो इसको हम क्या रखेंगे दोस्तों यहाँ पर बीच में रखेंगे ध्यान दीजेगा अब क्य वाले लाइन के सामने लिखेंगे यहाँ पर 20 ठीक है समझने का प्रयास करिएगा फिर उसके बाद से क्या करेंगे 500 में से दोस्तों क्या करेंगे इस 420 को घटा के यहाँ पर सामने लिखेंगे ठीक है इस सामने तो 500 में से 420 घटाएंगे तो क्या होगा दोस्तों 80 होगा ठ ठीक है, तो 80 और 20 का दोस्तो रेशियो आया है, आप चाहें तो इसे छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन option में देखेंगे, 80 अनुपाते 20 option number B में दिया है, तो आपका option number B दोस्तो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, आप चाहें तो 20 चोग को 84 is to 1 भी रेशियो कर सकते हैं, लेकिन option में 80 20 दिया है, तो यही option क्या हो जाएगा, दोस्तो सही हो जाएगा, तो दोस्तो हम उमीद करते हैं, आप इस question को बहुत अच्छे तरीके से समझ गये होंगे, और इस type के question आपकी exam में आगा, तो आप अच्छे से solve कर लेंगे, और दोस्तो ऐसे question हमेशा exam में पूछे जाते है, इस question को आप note जरूर करिएगा, ठीक है, क्योंकि यह बहुत ही important है, और irrigation rule हम उमीद करते हैं, आप सभी लोग समझ गये होंगे, क्या किया जाता है, irrigation rule में, देखिए, यहाँ पर 520 है सबसे बड़ा, तो बीच वाला संख्या घटा दीजे, फिर बीच वाले में से क्या कर देखिएगा, दूसरा question, दूसरा question भी काफी important है, पूछा गया प्रसन है, ध्यान दीजेगा, और पेन उठाने की इसमें भी विल्कुल जरूरत नहीं है, बस हम आपको समझाने के लिए लिखेंगे, ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सके, देखिए, दूसरा question पढ़िए पहले question है, किसी गाउं की जनसंख्या 5% घट जाती है, यदि वह जनसंख्या 3,000 अधिक होती, तो जनसंख्या में 10% की बृद्धी हो जाती, गाउं की मूल जनसंख्या गयाद करें, गाउं की मूल जनसंख्या क्या है, यह पूछ रहा है, ज्यादा आपको कुछ नहीं करना दोस्तों यहाँ देखिए माल लेगे मोल जन संख्या दोस्तों क्या है 100% है कितना है किसी गाउं की जनसंख्या 5% घट जाती है however समझेगा कहरए यदि वह जन संख्या 3000 अधिक 2000 1800 thanks to 5000 पर reconnect 10 पर सेंटा ond पर्यास करिएगा कब जब ये 3000 अधिक होता तब ठीक है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे question में लिखा हुआ है 3000 अधिक होती तो जनसंख्या 10% की बृध्धी हो जाती जनसंख्या में क्या होती 10% की बृध्धी अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 95 से क्या ह पहले 5% की कम घटी है फिर उसके बाद से बोल रहा है तीन हजार अधिक होती तो जन संक्या में क्या होता 10% विर्दी यानि 95 से 110 कितने कांतर है दोस्तो 15 यह जो 15% है ध्यान दीजियेगा 15% किसके बराबर है 30,000 के बराबर है पूछ क्या रहा है दोस्तो गाओं की मोल जन संक् परसेंट का मान पूछ रहा है, तो 15% बराबर दोस्तों, 3,000, तो 100% बराबर दोस्तों क्या होगा, बताईएगा, 3,000, ध्यान दीजेगा, यहाँ पे 3,000 है, बठा क्या होगा, दोस्तों, 15, और गुने क्या होगा, दोस्तों, बताईएगा, गुने 100, क्योंकि हम 100% का मान निका है तो आपको option number C दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो दोस्तों हम उमीद करते हैं आप इस question को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस type के भी question आपकी exam में आगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे दोस्तों question आपको अच्छा लग रहा है समझ में आ रहा है तो वीडियो को like और share जरूर करिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके भी जुड़ जाएए notification वेल को भी on कर लीजिए और कौन से exam की दोस्तों आप त्यारी कर रहे है नीचे comment करके जरूर बताईए कौन से exam के लिए form fill up किया है पढ़िए फ्रसन है दोस्तों 5 विद्यार्थियों के गड़ित में प्राप्त नंबर का उसत 50 है बाद में पता चला कि एक विद्यार्थी के 48 नंबर को भूल से 84 पढ़ लिया गया था सही उसत क्या है ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या हुआ है दोस्तों 48 को 84 पढ़ लिया गया है और कितने विद्यार्थी है पांच विद्यार्थी है उसत क्या निकाला गया था? 50 अब यहां पर ध्यान दीजिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है पूछ किया रहा है? सही उसत पूछ रहा है तो 4, यानि 14 में से 8 जा यहाँ पे हो जाएगा, आपका 6 ध्यान दीजेगा, फिर उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे क्या होगा ध्यान दीजेगे, अब आप क्या करेंगे फिर यहाँ पे 7 होगा, 7 में से 4 जा, 3, 36, कितना जादा पढ़ा गया है दोस्तों, 36, अब देखिए, 36 को क्या करेंगे क्योंकि 5 विद्धारती हैं आप देखेंगे 36 को 5 से भाग करेंगे क्योंकि इसमें क्या है दोस्तो 5 विद्धारती है तो 5 से भाग करेंगे और जितना आएगा दोस्तो उतना हम क्या करेंगे 50 में से घटाएंगे, ध्यान दिजेगा, 5 से भाग करने के लिए क्या करेंगे, ऐसे भाग करते हैं, देखिएगा, 5 सत्य, क्या होता है दोस्तो, 35 होता है, और 36 में से 35 जाएगा, तो 1 हो जाएगा, 10 मलों लगाएंगे, 0 बढ़ा लेंगे, 5 दूना के 10, 7.2 दोस्तो, क्या है, आउसत यहाँ पर ध्यान दिजे, 7.2 आउसत यहाँ पर, इसको हम साफ से लिख दे रहे हैं, 7.2 आउसत क्या है दोस्तो, 7.2, यह 2 है, तो 7.2 आउसत क्या है दोस्तो, यह ज्यादा लिखा गया है, तो 50 में से क्या करेंगे, दोस्तो, 7.2 कम कर लेंगे, जब 50 में से दोस्तो 7.2 कम करेंगे तो 42.8 होगा यही क्या होगा दोस्तो सही औसत होगा क्या होगा सही औसत क्या होगा दोस्तो 42 देखेगा 42 यानि 42.8 यह सही औसत होगा देखेंगे 42.8 किस option में है देखेंगे option number C में है तो आपका option number C दोस्तो क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो दोस्तो हम उमी आपको ध्यान देना है क्या दोस्तों यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है दोस्तों यहाँ पे कम को ज्यादा पढ़ा गया है कभी-कभी दोस्तों क्या होता है ज्यादा को कम पढ़ लिया जाता है जब ज्यादा को कम पढ़ेंगे तो दोस्तों क्या करेंगे 50 में हम उसको जोड लेकिन यहाँ पर कम को दोस्तों क्या किया गया है ज्यादा पढ़ा गया है तो हम क्या किया है घटाए है ठीक है बस इतना आपको ध्यान देना है ठीक है चलिए अब चलते हैं दोस्तों नेक्स कोशन की और अगला कोशन देखिएगा चोथा कोशन दोस्तों हम आपको बता दे ये कोशन मोस्ट इंपोर्टेंट और मोस्ट रिपीटेट कोशन है ऐसे प्रसन हम आपको पहले भी कराए है ध्यान दीजिएगा और ऐसे प्रसनों को सॉल्व करने के लिए छोटा सा हम आपको फर्मूला बताएंगे, फर्मूला आपको याद रखना है, पहले प्रसुन को एक बार अच्छे से पढ़िए, प्रस्न है दोस्तो, यदि 5% की दर से, दो बर्ष के लिए चक्रविर्धी व्याज तथा साधारण व्याज के बीच अंतर 225 उर्पे है, तो मोल्धन ग्य अपान 100 का स्क्वाइर, यह फर्मूला है, ठीक है, डी मतलब दोस्तो, डिफरेंस, यहाँ पी इसको हम ऐसे कर दे रहे हैं, फर्मूला नोट कर लिजएगा, डिफरेंस कितना है दोस्तो, अंतर कितना है, 225, तो हम यहाँ लिख देंगे 225, ठीक है, अब देखे, बराबर, यहाँ पे पूछ रहे है, मोलधन, याणि प्रिंसिपल पूछ रहे है, तो पी तो रिख देंगे, अर स्क्वाइर है, दोसतो, फर्मूले में अर स्क्वाइर है, तो आर मतलब रेट अफ इंट्रेस्ट क्या है?, 5% है, तो 5 का स्कॉइर करेंगे तो क्या होगा, दोस्तो 25 टेरेक्ट लिक दे रहे हैं, समझने का प्रयास करिएगा, फिर उसके बाद से 100 का स्क्वार है, 100 का स्क्वार मतलब 100 गुने 100, 100 क्या होता है, 10,000, ठीक है, यह 10,000 हो जाएगा, अब आपको कुछ नहीं करना है, कटा लेना है, कटाएंगे कैसे दोस्तों, यहाँ पर देखिए, कटाना हम आपको सेकेंड वाले चैनल पर भी बताया है, एक्जाम फीनिसर वाले पर, अगर आप एक्जाम फीनिसर से नहीं जूड़े हैं, तो उस चैनल से भी जरूर जूड़ जाएगा, लिंक नीचे डिस्प्ट बॉक्स में है, देखिए, यह 25 से कटेगा, तो 25 दा हमें देखिए, 90,000 कि इस उप्शन में है, देखेंगे, उप्शन नमबर डी में है, तो आपको उप्शन नमबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, तो दोस्तों हम उमीद करते हैं, आप इस प्रेशन को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे, और इस टैप दोस्तों आप नोट कर लीजिए, और याद जरूर करिए, जब कभी भी दोस्तों दो बर्स से, दो बर्स का चकरुद्धी व्याज और साधारण व्याज अंतर सम्बंदित प्रस्तन आएगा, तो उसके लिए क्या करेंगे, इसी फॉमूले का आप प्रियोक करेंगे, ठीक ह पाचवा कोशन हम आपको बता दें, दोस्तों ये भी क्या है, most important ध्यान दीजिएगा, और most repeated कोशन है, बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है, प्रहन उठाने की बिल्कुल भी ज़रुरत नहीं है, xy कुछ भी नहीं मानना है, direct answer देना है, कैसे देंगे हम आपको बता र अबर थी, पिता की बरतमान आयू कितनी है, ये पूछ रहे, कुछ भी नहीं करना है, दोस्तों, जब कभी भी इस टाइप का आयू संबंदित प्रसन आएगा, तो आप क्या करेंगे, go through option, हम option से solve करेंगे, और second हो में answer आएगा, कैसे answer आएगा, हम आपको बता रहे हैं, पह पूतर की क्या होगी, दोस्तों, क्योंकि पिता की आयू दोस्तों, चार गुनी है, तो पूतर की आयू 4 से भाग करेंगे, 4 दुना के 8, यानि कि क्या हो जाएगा, दोस्तों, 24 असी होगा न, पूतर की आयू क्या होगी, 20 वर्स होगी, तभी तो पिता की आयू, चार गुनी के बराबर थी, तो क्या 10 का दोस्तो 7 गुना, 10 का 7 गुना 70 होता है, हाँ होता है, तो यानि कि अब देखिए, ध्यान दीजिएगा, कभी भी आप go through option solve करेंगे, यानि option से solve करेंगे, जो option दोस्तो पूरे condition को satisfied करेंगे, वही option क्या होगा दोस्तो, आपका answer होगा, और पहला option क् condition को satisfied कर रहे है, तो पहला ही आपका answer होगा, यानि पूरे condition को satisfied कर रहे है, तो पहला option क्या होगा दोस्तो, सही हो जाएगा, तो क्या दोस्तो इसके लिए आपको पहन उठाने की जोरत है, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, एक्स मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, और हम आपकी exam में आगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे और एक बात और बतादू दोस्तो अगर आप math basic से zero level से और chapter वाइस पढ़ना चाते हैं तो second वाले channel दोस्तो exam finisher से जरूर जूर जाईएगा exam finisher का link हम नीचे description box में दे दिये हैं link पे click करके channel को जरूर subscribe करिए notification वेल को भी on कर प्रेट के हैं जिसमें सारे basic concept clear कर दिये हैं उस channel पर percentage की भी full class से लिए है तो उस channel से भी जूड़के आप लोग लाब दोस्तो जरूर उठाए एक बात और बतादू दोस्तो SSC Maker के दोरा दोस्तो एक special ebook launch की गई है यह ebook दोस्तो आपके आगामी exam के लिए बहुत ही important है इस ebook में दोस्तो 1500 प्लस question है जो most important question है जो most repeated question है जो हमेशा exam में पूसे जाते हैं जो बार बार repeat होते हैं उन्हीं सब प्रशनों को इस ebook में सामिल किया गया है इस ebook को दोस्तो SSC Maker कर गए customer के नंबर है 708010855 आप इस नंबर पर call करके बात भी कर सकते हैं अब तक की दोस्तो यह best ebook है इसे एक बार ले के आप जरूर पढ़िए आपके exam में इससे बहुत help मिलेगा और एक बात और बता दू दोस्तो अगर आप railway exam की तहरी कर रहे हैं तो railway exam के लिए दोस syllabus के recording है तो इसे एक बार दोस्तो आप अच्छे से जरूर देखिए मल लगा के दोस्तो अच्छे से preparation करिए कहीं पर भी समस्या आती है तो समस्या का समाधान हम जरूर करेंगे बस आपको क्या करना है मल लगा का अच्छे से पढ़ना है और यह जो crash course है इसे आप जरूर complete करि हैं यह सारे चीज़ आप लोगो को क्या करना है दोस्तो हमें बताना है ठीक है बता देंगे ताकि उसके syllabus के recording हम आप लोगों को पढ़ाए और बहुत जल्द ही आप लोगों के लिए सर्प्राइज भी रहने वाला है आप लोगों के लिए बताएंगे क्या सर्प्राइज र झाल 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 झाल